नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार शर्मा अपने YouTube channel ABHINAV CHEMISTRY POINT में दोपहर का आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आप लोगों के सामने संस्कृत विषय का परिणाम, अंतिम परिणाम का अनुमान आप लोगों के सामने लेके आया हूं। संस्कृत विषय जो था वो ग्रुप सी में था, तो उसका जो है टोटल 326 कैंडिडेट उन्होंने पास करे हैं और करीब आप लोगों को पता है कि 160, 156 के करीब संस्कृत में पोस्टें थी। तो देख लीजिए दोस्तों, जनरल की प्रोविजनल कट ऑफ 321.70 गई है, तो फाइनल जिसके 334 नंबर बन रहे हैं उनका सिलेक्शन निश्चित रूप से इस व्याख्याता भर्ती परीक्षा में उनका हो जाएगा। आगे हम बात करते हैं सर दोस्तों ईडब्ल्यूएस का। तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ जो है जनरल की गई है, मेल की गई है 311.24 और फीमेल की 311.07, माइनर सा डिफरेंस है। तो जिस कैंडिडेट में ईडब्ल्यूएस के 325 मार्क्स बन रहे हैं उनका सिलेक्शन निश्चित रूप से हो जाएगा, उन्हें किसी भी प्रकार की घबराने और चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अब दोस्तों एससी कैटेगरी पे आते हैं। एससी कैटेगरी की जो जन-, मेल की कट ऑफ गई है दो सौ बानवे पॉइंट इकतालीस और फीमेल की गई है दो सौ अट्ठासी पॉइंट अट्ठारह। तो जिस कैंडिडेट के मेल फीमेल दोनों की कट ऑफ एक साथ बराबर रहेगी फाइनल रिजल्ट में, 301 नंबर बन रहे हैं, चाहे वो मेल और फीमेल है, उसका सिलेक्शन निश्चित रूप से है दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं एसटी की कट ऑफ की। एसटी में जो कट ऑफ गई है प्रोविजनल दो सौ इक्यासी पॉइंट तेईस तिरासी गई है, जिसमें कैंडिडेट के दो सौ पचानवे मार्क्स बन रहे हैं वो सुरक्षित है, उसका सिलेक्शन निश्चित रूप से हो जाएगा। अब बात करते हैं सो दोस्तों अपन ओबीसी की, जो कि सबसे बड़ी कैटेगरी है। तीन सौ बारह पॉइंट सैंतीस मार्क्स जो हैं संस्कृत विषय की प्रोविजनल कट ऑफ रही है। फाइनल कट ऑफ जो है इसकी 325 रहने वाली है दोस्तों। और एमबीसी कैटेगरी की बताएं तो दो सौ चौरानवे पॉइंट तीस प्रोविजनल कट ऑफ है, फाइनल कट ऑफ जो है 305 रहेगी दोस्तों। दोस्तों यदि आप लोगों को मेरी कट ऑफ पर आप लोगों को लग रहा है कि बिल्कुल सही जाएगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेशन देता है आने वाले परिणामों और आने वाले रिजल्ट्स के बारे में आरपीएससी से संबंधित मुख्य अपडेट की जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं समय-समय पर आपके लिए आरपीएससी से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट्स ला सकूं। दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद।